इंडिया और चाइना के बीच में जो टेंशन है उस पर आज जो राहुल गांधी ने कहा कि नरेंद्र मोदी जो है वो एक्चुअली सरेंडर मोदी लिखा है ट्विटर पे, आप चेक कर सकते हैं। तो आपको लगता है कि इस तरह की कोई बात है वाकई में ये सरेंडर करने लगे? क्योंकि शुरू में तो ये मान भी नहीं रहे थे कि इनके कोई किसी किस्म की कोई शहादत हुई है, कोई कोई फौजी इनका इस तरह से पकड़ा गया या कुछ हुआ है। अब आहिस्ता आहिस्ता करके वो फिगर जो है वो एक, एक फिगर सामने आ गई है। और टेंशन अगर होती है, मैं तो चाहती हूँ कि ना हो टेंशन, ना चाइना में हो और ना भारत में हो, इसलिए कि अगर इन दोनों की होती है तो पाकिस्तान बच नहीं सकता ना अलग रह सकता है। आपको पता है कि चाइनीज जो है उनके साथ हमारे किस तरह के टर्म्स हैं और किस तरह का बिजनेस है या जो कुछ भी है, तो उसके लिए पाकिस्तान तो ऑटोमेटिकली जो है वो चाइना के साथ खड़ा होना ही पड़ेगा। तो आपको लग रहा है कि कुछ टेंशन इनकी डिफ्यूज हो सकती है, कोई तरीका है या ये बढ़ती हुई नजर आ रही है?
देखें, पहली बात तो ये कह रहे हैं इंडिया की कर, आज की सिचुएशन ये है कि जितना हिस्सा इंडिया का है वो टोटल इंडिया के कंट्रोल में, नंबर वन। एक इंच भी चाइनीज के कब्जे में नहीं है। हाँ, चाइनीज के कब्जे में इंडिया के वो इलाके हैं जो राहुल गांधी के ग्रेट ग्रैंडफादर नेहरू ने दिए थे। 62 की वॉर में जो हारे थे, तो surrender Singh is Congress, surrender Singh is Nehru and the clan. इसमें कोई दो राय नहीं। इन्होंने हमेशा सरेंडर किया है, इन्होंने पाकिस्तान के आगे सरेंडर किया है। आपके 26/11 में पाकिस्तान के एक अनऑफिशियल लश्कर जाके बंबई में हमला कर देता है शरीफ लोगों के ऊपर, सिविलियंस के ऊपर, उधर सरेंडर कर दिया। मनमोहन सिंह साहब ने कह दिया हम क्रिकेट नहीं खेलेंगे। मोदी जी होते तो बताते। अब इस तरफ आते हैं, चाइना की तरफ। देखें, पहली बात तो ये है कि मोदी ने झूठ बोला, पहले नहीं बताया। क्या आज तक हिस्ट्री में आपने सुना है कि जंग के दौरान लीडर दुनिया को बता रहा है कि मेरे अगले स्टेप क्या है, मेरे इतने फौजी उन्होंने कब्जे किए हैं? बेवकूफी की बातें। तो राहुल की बातों का बुरा ना मनाया करें। राहुल के साथ बड़े मसले हैं, राहुल के साथ बड़ी ज्यादतियां हुई हैं जिंदगी में, और मैं इसकी बातों का इसलिए बुरा नहीं मनाता कि मेंटली अनस्टेबल, एक मिनट में आगे आ रहा हूं फिर आप पूछिएगा, अनस्टेबल पर्सन है ये। रहा सवाल कि चाइना इंडिया के दरमियान हुआ क्या था, वो ये था, वुहान के बाद चाइना को ये लगा कि वुहान को हमने कंट्रोल कर लिया है, बीजिंग तक भी नहीं जाने दिया, दुनिया का बाजा बज गया है। चाइना ने अपनी फैक्ट्रियां शुरू कर दी, मेडिकल इक्विपमेंट गए दुनिया में, कंज्यूमर ट्रस्ट खराब हुआ क्योंकि डिफेक्टिव माल पाकिस्तान में अंडर गारमेंट्स वाले मास्क भेज दिए, और चूंकि चाइना मालिक ने भेजे थे तो फौज ने कहा पहनो, ठीक है, डिफेक्टिव माल भेजा, कंज्यूमर ट्रस्ट टूटा। China was looking for a war, चाइना, आपको याद होगा एक कंट्री होता था दुनिया में यूएसएसआर, वो यूएसएसआर में मेजर कंपोनेंट वाज रशिया, लेकिन इन्होंने ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान कितनी जगहों पे कब्जा किया हुआ था, वो आर्टिफिशियल अलायंस टूटा। यही चाइना है। ये चाइना में उगर प्रोविंस जो है वो एक्चुअली ईस्ट तुर्किस्तान है, वो पार्ट ऑफ ऑटोमन एम्पायर, ये कब्जे में है। तिब्बत 1949 तक हिस्टोरिकली हमेशा आजाद कंट्री रहा है। यूएन में चाइना की मेंबरशिप मुअत्तल हुई थी क्योंकि तिब्बत पे कब्जा किया था। हांगकांग को 97 में इंटरनेशनल एग्रीमेंट के तहत ऑटोनॉमी हासिल थी, वहां चाइनी फौज ने कब्जा किया हुआ है। मकाओ को भी आजादी मिली थी, ऑटोनॉमी मिली थी। आज मकाओ जम हो चुका है चाइना में। अब चाइना कहता है लद्दाख भी मैं ले लूं। China was looking for a war to divert the world attention. एक तो उसकी अपनी जो प्रोडक्ट्स जमाए उसको रखने की जगह नहीं दुनिया में, अब खरीदार नहीं है चाइना का।
सही।
चाइना के सामान के खरीदार नहीं, उनकी इकोनॉमी का बाजा बज गया है, उनका बेड़ा गर्क हो गया। घर घर में इंडस्ट्री है वो सब बंद पड़ी है क्योंकि माल रखने की जगह नहीं है। तो चाइना ने इन्वेजन किया इंडिया के एरिया में, कहां पे? लद्दाख के पास एक दरिया है गलवान वादी में, उस दरिया के उस तरफ चाइना है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, और इस तरफ इंडिया है। चाइना ने दरिया के किनारे तक पहाड़ में पूरे कंस्ट्रक्शन की हुई है, अपनी पकेट्स बनाई है, हाईवेज बनाए हैं, सप्लाई के रूट। इंडिया ने नहीं किया था आज तक। पूरा पहाड़ी इलाका है, कोई सड़क नहीं, कोई कुछ नहीं। नेहरू साहब ने दो तीन बार, राहुल गांधी के परदादा ने, परनाना ने दो तीन बार कोशिश की, लेकिन चाइना ने पंगा लिया तो बुजदिली से वापस पीछे हट गए, वहां पे कुछ नहीं हो रहा था। ये नरेंद्र मोदी माजी के इसी कांग्रेस के ब्लंडर्स को करेक्ट कर रहे हैं डोमेस्टिकली। उन्होंने वहां पे कंस्ट्रक्शन शुरू की, वहां पे पुल बना उस दरिया के ऊपर और कई रोड वोड बनने लगे। तो चाइनीसों ने उन वर्कर्स के, वो फौजी वर्कर्स जो थे निहत्थे थे, क्योंकि चाइना इंडिया का पैक्ट है 1967 में कि फायरिंग नहीं होगी, तो इस वाक्य में भी एक भी गोली नहीं चली। तो उनके ऊपर हमला किया, अचानक हमला हुआ, 20 इंडियन फौजी शहीद हुए, चाइना के 50 से ज्यादा मारे गए। इंडियनों ने भी फिर भरपूर जवाब दिया इस अचानक हमले का, भाग गए। ये नहीं बढ़ेगी आगे। चाइना इस वक्त किसी से जंग अफोर्ड नहीं कर सकता। हाँ, एक मोहल्ले की जो बाई नहीं होती, जो मासी होती है, जो सबके घर में जाके लड़ाती है, सब कुछ करती है, एक हर मोहल्ले में एक पुरानी बूढ़ी होती है, वो पाकिस्तान है। वो कोशिश कर रहा है कि इंडिया से हम तो लड़ नहीं सकते, हमारी तो इतनी औकात नहीं है कि हम इंडिया से कुछ करें। जब भी लड़े हैं तो कभी सियाचिन दे दिया, कभी कारगिल दे दिया, कभी ईस्ट पाकिस्तान दे दिया, तो चाइना को उकसा रहे हैं हम।
लेकिन होना वाना कुछ नहीं है, चाइना नहीं लड़ सकता इस वक्त, चाइना जंग अफोर्ड नहीं कर सकता। सिवाय पाकिस्तान के किसने बयान दिया है कि मैं चाइना के साथ खड़ा हूं? डोनाल्ड ट्रंप ने तस्वीर लगाई है स्टैंड विद चाइना, व्लादिमीर पुतिन ने तस्वीर लगाई है आई स्टैंड विथ इंडिया, सबने, ट्रंप ने भी तस्वीर लगाई I stand with India. European Union ने क्लियर कट मैसेज दिया है कि वी स्टैंड विथ इंडिया। अरे कल in world International Court of Justice में यूरोपियन यूनियन ने चाइना से ट्रेड एग्रीमेंट का बहुत बड़ा एग्रीमेंट जीता है और चाइना को फाइन और बहुत जबरदस्त पनिशमेंट दी गई है। यूरोपियन यूनियन स्टैंड करती है इंडिया के साथ। America, Australia, Canada, Arab countries आप देखिएगा स्टैंड करेंगे चाइना के साथ, क्योंकि अरब इस वक्त चाइना को नाराज नहीं कर रहे, इसलिए क्लियर कट कोई बात नहीं कर रहे। लेकिन अगर ऐसी कोई सिचुएशन आई तो Arab is standing with USA and India. 500 billion dollar की इन्वेस्टमेंट है शहजादा मोहम्मद की।
सही।
पाकिस्तान में इन्होंने सिवाय मदरसों को और कहीं इन्वेस्टमेंट नहीं की, सिर्फ मस्जिदें मदरसे बना के दिए, एक प्रोजेक्ट नहीं है सऊदियों का यहाँ पे जो अवाम की बहबूद का हो। इंडिया में 500 बिलियन खाली शहजादा मोहम्मद की इन्वेस्टमेंट है, दुबई, अबू धाबी, इन सब की इन्वेस्टमेंट है। ये सब इंडिया के साथ खड़े हैं। एक ऑनेस्ट कदम उठाएं इंडिया के साथ हाथ बढ़ाने का, मैं गारंटी देता हूं हर बार इंडिया ने, आपने एक कदम बढ़ाया, दस कदम बढ़ाए।